इस वीडियो में हम लोग जनवरी में लगने वाली सब्जियों के बारे में देखेंगे कि कौन सी कौन सी सब्जियां हम लोग January Ke Mahine में आसानी से घर में लगा सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली सब्ज़ी से, जो कि है टमाटर। टमाटर जो है वो गमलों में लगाना बहुत ही आसान है और आप January Ke Mahine में ये बहुत ही आसानी से टमाटर को अपने घर में लगा सकते हैं। एक चीज़ का आप ख्याल रखिए, कोई भी सब्ज़ी लगाते हुए सर्दियों के मौसम में, क्योंकि सर्दियों के मौसम में सनलाइट थोड़ी सी कम आती है, तो जब भी कोई भी आप बीज लगाते हैं तो उसको फुल सनलाइट में रखिए, बिल्कुल भी शेड में मत रखिए। अगर आप शेड में सीड्स को लगाएंगे तो फिर वो सीड्स आपके लगी होने शुरू हो जाएंगे। तो टमाटर के बाद अब हम देख लेते हैं दूसरी सब्ज़ी जो कि है ब्रिंजल। ब्रिंजल भी आप जनवरी के मौसम में अभी अपने घर में लगा सकते हैं। ब्रिंजल को भी गमलों में लगाना बहुत ही आसान है और इसकी एक अच्छी बात यह है कि एक पेरिनियल प्लांट है, तो ये ऐसा नहीं है कि सीजनल बस एक बार आपने इसमें से हार्वेस्ट करने के बाद उसके बाद पौधे मर जाएंगे। जैसे टमाटर का होता है, टमाटर वैसे आपने एक बार हार्वेस्ट कर ली तो उसके बाद पौधे थोड़े से वीक हो जाते हैं। तो ब्रिंजल का ऐसा नहीं है, आप इसमें खाद रेगुलरली डालते रहेंगे तो आपको ये कई साल तक, 3-4 साल तक आपको अच्छे फल देता रहता है। तो ब्रिंजल आप घर में लगा सकते हैं जनवरी में। इसके अलावा हम देखते हैं तीसरी सब्ज़ी जो कि है Spinach. पालक आप डेफिनेटली घर में लगा सकते हैं, बस आपने यही ख्याल रखना है कि आपने उसे बिल्कुल तेज़ धूप में रखना है। इसके अलावा अगली सब्ज़ी आती है रेड रेडिश या फिर जिसको लाल मूली बोलते हैं। जो लाल मूली है वो सबसे आसानी से लगने वाली है, बिल्कुल छोटे से आप गमले में, छोटे से टब में आप इसको लगा सकते हैं। और ये एक ऐसी सब्ज़ी है जिसका हार्वेस्ट टाइम सबसे कम होता है। आप 20-25 दिन के अंदर ही इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं, बस इसे फुल सनलाइट में रखिएगा। तो अगली चीज़ जो आप लगा सकते हैं जनवरी में वो है लेट्यूस या फिर जिसको सलाद पत्ता बोलते हैं हिंदी में। लेट्यूस भी आप किसी टब में, किसी छोटी सी जगह में आराम से लगा सकते हैं। अगर आप इसे किसी चौड़े बर्तन में लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि ये फैलता है चारों तरफ। तो लेट्यूस आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इसके अलावा जो आती है वो है मेथी। मेथी बहुत ही आसानी से लगती है, या बिना मिट्टी के कोकोपीट में लगा सकते हैं। आप इसके माइक्रो ग्रीन्स की तरह उगा उगा के इसको सैलड में भी खा सकते हैं। मेथी आप ज़रूर उगाइए जनवरी में। इसके अलावा आप कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लेट जनवरी में लगा सकते हैं या फिर जिन लोगों के यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड नहीं पड़ रही है वो लोग लगा सकते हैं। उनमें आता है फ्रेंच बीन्स। फ्रेंच बीन्स की जो है आप सीडलिंग इस समय कर सकते हैं लेट जनवरी में, अगर जहाँ पर ठंड ज़्यादा है। अगर ठंड कम है तो आप अभी भी इमीडिएटली लगा सकते हैं। इसके अलावा करेला और बॉटल गार्ड, तो लौकी और जो करेला है उसको भी आप लेट जनवरी में उसकी सीडलिंग कर सकते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं भिंडी। भिंडी की भी आप सीडलिंग कर सकते हैं। भिंडी की सीडलिंग आप लेट जनवरी में कर सकते हैं। भिंडी की सीडलिंग करना बहुत ही आसान है। भिंडी को घर में लगाना भी बहुत आसान है। भिंडी छोटी सी बॉटल्स में लग जाती है या फिर बहुत छोटे छोटे गमलों में भी लग सकती है। बस आपने अगर इसकी एक अच्छी हार्वेस्ट आपको चाहिए तो थोड़ी ज़्यादा अमाउंट में इसके plants लगाइए। 1-2 plants मत लगाइए, कम से कम 5-6, 5-10 इस तरह से plants इसके लगाइए, तो आप इसको ज़्यादा आपको हार्वेस्ट भी इसकी मिलेगी जिसको आप सच में कुछ कंज्यूम भी कर सकते हैं।
इसके अलावा जितने भी सीड्स की, जितने भी वेजिटेबल के सीड्स की मैंने इस वीडियो में बात की है, वो सभी आपको जो सीड्स हैं मेरे container gardening vegetable seed kit में मिल जाएंगे। इसके अलावा जो मेरा वेजिटेबल सीड किट है उसके अंदर आपको 31 वैरायटी के या 31 वैरायटी के वेजिटेबल के सीड्स मिलेंगे। और जो मेरा वेजिटेबल सीड किट है वो मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है www.themayashop.com। आप खुद से आप इस पर विजिट कर सकते हैं या फिर मैंने लिंक भी इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसके अलावा जितने भी लोग 500 रुपीज़ से ज़्यादा की शॉपिंग मेरी वेबसाइट से करते हैं उन सभी लोगों को मोरिंगा के सीड्स मिलेंगे। जो मोरिंगा जो हर्बल प्लांट होता है, एक बहुत ही बढ़िया मेडिसिनल प्लांट होता है, उसके सीड्स मिलेंगे आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी के। तो ये जो ऑफ़र है लिमिटेड टाइम के लिए है, सिर्फ 100 ऑर्डर्स तक के लिए। अगर मुझे 100 ऑर्डर्स 2 दिन में आ जाते हैं तो सिर्फ 2 दिन के लिए, अगर एक दिन में आ जाते हैं तो सिर्फ एक दिन के लिए। तो इसीलिए लिमिटेड टाइम का ऑफ़र है, तो डेफिनेटली मुझे लगा कि आप लोगों को उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। तो दोस्तों ये तो थी वीडियो जनवरी में लगने वाली सब्जियों के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में और happy new year in advance.